कि आज लखनों में काफी कर्मी थी तेंपरेचर करीब रहा होगा 42-43 हो सकता हो चवारेज भी रहा हो और चेरी टोमाटोस उपर मैंने आपको दिखाया हुआ था कि मैंने गुरू बैंग में लगाया हुआ है कई सारी वेराइटीज थी कलर भी कई सारे थे शेप भी कई सारे इसकी प्लकिंग काफी दिनों से लगातार होती चली आ रही है लेकिन चुकि टेंपरेचर काफी हाई है और आगे हमने प्रेटिक्शन है कि टेंपरेचर अभी कंसिंटेंटली 24-45 तक जाएगा तो यह डिसाइड हुआ कि अब दिरे-दिरे करके टेरी चेरी ट्रमाटोस को ह गरंत नहीं करेंगे इसका मॉशार कंटेंट है वो कम हो जाएगा और इसकी जो आउटर इसकी होती है मैं आगा सब्ण हो जाता है अगरिखना नहीं है तो ट्रमाटर अच्छा नहीं होता और आपको बताते हैं मैं आपन्टर किया अ करति आइक वेらइटी में कि देखिए ल पूरा का पूरा बंच बने काट लिया था इसमें आप देखें कुछ टमाटर छोटे हैं कुछ बड़े हैं कुछ पूरे तरह के से तैयार है तो एक तो टमाटर की वराइटी यह है जो खाने में काफी टैंगी है यह एक बंच के अंदर मैंने गिना था पचपन टमाटोस तक बंच के अंदर में लगे उगए नेहीं है आपको अब एक वाराइटी यह पीले रेक में बंच्ष में थी वो बताया रहा सुझ आपको एक लिटवाइटी के ट्रफ़टो तुदशियं आपको। भी निशंपार सुनरी थे इस लिपी दर ब़र के रिक्वार्मकंनमेट बहुत ज्यादा है दिन में दो बार तीन बार पानी डालना पड़ रहा है कि अपर लेवल इसमें भी इन्डियन वराइटी है और जो आप लेड वाली देख रहे हैं रेड वाली का फर्मनेस काफी ज्यादा है इसके उपर टेंप्रेशर का ज्यादा अफेक्ट नहीं पड़ा आपको मैं दिखाता हूँ यह बिल्कुल सक्त है ट्रमाटर और इसमें स्वीट कंटेंट काफी ज्यादा है यह इस तोड्स स्वीट कंटेंट एक वराइटी यह हुई जो दूसरी वराइटी है यह वाली प्लम शेप में इसकी water requirement काफी कम है इसको अगर आप पानी ना भी दें दिन में एक बार दें तो यह चलता है मैंने पीछे अपने सारे वीडियो में जो मेरे cherry tomatoes पर बताए थे उसके मैंने link भी दिया हुआ था description भी दिया था आप उसको देखें और यह total आज की आज की age अगर हम आज देखें तो करीब साड़े चार महना हो चले हैं जब tomato लगा था और यह करीब साठ दिन के बाद से इस स्टार्टेट इसने अपना जो है फल देना चालू कर दिया था तो मैं आपको यह बताना चाहरा था कि इसकी commercial value भी बहुत जादा है अगर आप खेती भी करना चाहते हैं च्छत प्रूमाटर को ग्रो करें और पूरे सीजन भर इस तो मैट उसको खा सकते हैं यह तो सलेड में बड़ा अच्छा होता है और फिफ्टी टोमाटोस का अगर आप एक बंच बदा के मजाने बेशते हैं तो बड़े मज़े में लोग इसको 70 से 75 रुपय के अंदर में यह तो मै कैसे इसको लगाना है इसका मैंसें करना है स्कुर्ण किस्वेसे कर नी है सुरूस से जरूर आप देखें क्योंकि बताना असान होता मरा अतना यह उता तो आप व्यडInfo को देखते रहें उसमें सभी टेंडिक बताई गया है चेरी टॉमेडोस के बारे मैं मैंने कई सारी ल ने नाया है को जिसमें हिए मुट को पोधिय लगाने से ले करके झाले का कैसे बड़ा करना है कैसे उसकी डू साखाय लेकर काणिये कैसे पत्ती की कटिंग करनी है के निए कि Metallic सर्सों की खली का पानी कब उसके अंदर देना है यह सब आप करेंगे तो आप यह देखेंगे कि चेरी टोमाटोस को उगाना बहुत ही आसान है इससे फादा क्या होता है आपको सलेट के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता बच्चे टोमाटोस बड़े आसानी से इसको खा सकते हैं इसके अलाबा चेरी टोमाटोस का मैनेजमेंट बहुत इजी है एक पेल के अंदर में आप समझ लीजे कि 8-10 किलो चेरी टोमाटोस अगर आ तो मेरा अपना मालना यह है कि चार से पांच किलो जो बिगिनर है वह इस टोमाटोस को पैदा कर सकता एक-एक के बंच के अंदर में आप देखे सब्सक्राइब सब्सक्राइब और सबसे बड़ी बात यह है इस चेरी टोमाटोस के बारे में कि एक बार फल लगा आपने फल फूल का फुटाओ हो जाता है तो कंटिनुवस ओवर एक पीरिट ऑफ फोर मंस दो महने के बाद से लगातार आपका फल जो है उसमें आता रहता है और दूसरे टोमाटोस में यह है कि एक बार आपने प्लक कर लिया तो उसके बाद टोमाटार असानी से आता नहीं है लेकिन टोमाटोस की सबसे बड़ी बीटी है कि एक बार आप लगाए और पांच महने तक लगाता टोमाटर खाते रहिए अगर जैसे कि मेरे आप तो उपर ओपन सद है अगर आप इसमें शेडनेट लगा लें 50% वाला मेरा अपना मानना है कि जो यह मैंने अभी प्लक कर लिया है यह अभी कम से कम देखिए आप देखिए इसमें यह ग्रीन टोमेटोस हैं यह भी बड़े हो सकते थे चुकि टंप्रेचर आज 44 43 44 डिग्रीज हो चला था यह हुआ कि इसको तोड लिया जाए अगर आप इसमें शेडनेट लगा सकते हैं और बड़े ग्रो बैग में और है अगर आप अपने आपकी च्छत है अगर आप एक छोटा सा चेरी टोमेटोस चो की आफ लेट काफी फेमस होगा है जितने भी सब्सक्राइब की बड़ी दुकाने है या डिपामेंटर स्टोर है वह चोटे से पैक में आजकल टोमेटोस रख करके यह बेचा जा रहा है औ दिजीज रेइस्टेंट है यह है और इसके अंदर में वाइडमिन सी और करोटिन काफी ज्यादा होता है इसके अंदर में चेरी टोमेटोस के अंदर में तो मेरा आप से यही है कि आप मेरी जो भी पिछले जो हमने इसमें सीरीज बनाई है टोमेटोस की उसको आप देखें आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है कोई डाउट है तो आप पूछें आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है टॉमेटो सेरीज वाला तो आप उसको जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि उसमें समय पर हमने कई सारी जानकारियां दी है जैसे कि मदद कर सकते हैं नीचे एक नंबर दिया हुआ है आपको अगले सीजन में ट्रोमाटो का पौधा चाहिए कोई ग्रोबैक चाहिए या और किसी का गाइड़न्स चाहिए तो आयम अबलेविल ओवर फोन हम गाइड़न्स दी जा सकती है आप हमें यूटूब के ओपर अप कि इनक राइड़ कोई एक प्लाइब कुझ ना सकती है要। rejected कि एक ख़ले हैं तो कोई कि अटोर not कि एक बंचowego में ग्रोमाटो का की बार चूब को हम ऐख टेम striving aún ऐग से सकती है तूबुनिया है झाल